प्रेंड्स मेरे पात से ही एक रुपर का स्थिक का और आज कल एक रुपर में क्या ही मिलता है इस मेलडी चोलेट के लावा लेकिन आज मैं इस एक रुपर से ही एक मिनी होम मशीन मनना के दिखाऊंगा तो चलिए देखते रही मेरा वीडियो प्रेंड्स एक रुपर में मिनी फोम मशीन बनाने के लिए हमें चाहिए यह बेकार सी पड़ी होई कोडरिंग की बॉटल अब कोई भी जूस की बॉटल या मिन्डल वाटर की बॉटल यूस कर सकते हैं तो इसको हम यहां से काटेंगे वोम मशीन आज कल पार्टियों में बहुत ट्रेंड में चल रही है तो इसका हम एक मिनी मडल थोटा सा मडल बनाएंगे जो कि बच्चों के लिए बहुत ही इंट्रस्टिंग होगा खेलने के लिए भी और सीखने के लिए भी एक आसे एक फोम मशीन काम करता है तो यह मैंने कार दिया है अब आगला स्टेप है यह बेवी वाइब्स यह कहीं भी आजकल घरम मिल जाता है क्योंकि इनके यहर में भी थोटे बच्चों होते हैं वह दिखतर इसी का यूज करते हैं तो यह बेवी वाइब्स ले देता हूं में आप कोई भी कॉटन का कपड़ा यूज कर अब इसको लगा देना है यहां पर इस तरह से तो यह हमारा जो है फोम मशिन मंट के रेडी हो चुका है अब हमें चाहिए फोम शोलूशन उसके लिए हम यूज करेंगे एक प्लेट और यह एक रुबे की शैम्पू हमारा जो में जो कॉस्ट है लागक जो है वह यह है नहीं कि एक रुबे की शैम्पू है वह हमारा कॉस्ट है तो इसको हम क्या करेंगे भी काट के इसमें डाल देंगे अब थोड़ा सा जो है पानी जो है इसमें डालेंगे को अब इसको हो कि मिला देंगे हिसा है अई मीच को गया है तो फ्रैंट्स हमारा जो है un faxप मशिंट कर सैट अप है वो रडिय हो चुका है मारा पो मस्चीन है और यह हमारा जो है फ्रुम स्वलुशन यह दो कि दो आल्ड़ दी घपे में आ हमारा सेटफ रड़ी है बादी आती है इसको टेस्ट करने की तो चले टेस्ट करते हैं इसको उपन नहीं है जब भी आप कोई बोटल या कोई भी जूस की बाटल यूस करते हैं तो ख्याल रखिए कि अच्छे से वाश कीजिए कि इसमें मूह लगाएंगे तो कोई भी जर्म स वारेस होगर आ सकते हैं तो इस तरह से अब देश सकते हैं बहुती अच्छा यह फोम मशीन बन के लड़ी हो चुका है और भी आ रहा है तो यह बच्चों के लिए बहुती बहुती इंट्रेस्टिंग है और मनरंजग भी है इससे खेल सकते हैं आराम से क्यांपू है तो आप देख सकते हैं तो आप देख सकते हैं इस तरह से फोम मशीन काम करता है जो बड़ोड़े फोम मशीन च्रेंड में है और मैंने जस एक रुपी के लागत में इससे बनाया है तो फ्रेंड्स आपको मिशा वीडियो कैसे लगा अगर इंफर्माटिव लगा हो तो लाइक क आप लाइक करते हैं